दोस्तों, आज मैं लाया हूं iQOO और पोको कंपनी के दो cheap budget 5G smartphone, जिसमें पहला स्मार्टफोन हमारे पास iQOO Z6 Lite 5G और दूसरा poco M4 5G। तो इन दोनों स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग और कंपैरिजन करेंगे एक साथ और देखेंगे कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए रहता है सबसे बेस्ट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल दोनों स्मार्टफोन के प्राइस को जान लेते हैं। iQOO Z6 Lite आपको अभी ये चौदह हजार रुपये के अंदर मिलता है और poco M4 5G आपको लगभग तेरह हजार रुपये के अंदर मिलता है। दोनों ही फोर जी बी वेरिएंट है। हालांकि ऑनलाइन सेल चलती है तो आपको प्राइस काफी ड्रॉप भी मिल जाएगा। बॉक्स पैकिंग को देखें तो मोबाइल का डिजाइन दोनों स्मार्टफोन के बॉक्स पर आपको कहीं पर नजर नहीं आएगा। यहाँ येलो कलर के फॉन्ट में और ब्लैक कलर का बॉक्स है और यहाँ ब्लैक कलर के फॉन्ट में और येलो कलर का बॉक्स है। बैक साइड में हेडलाइन फीचर्स दिए गए हैं जिन्हें मैं आपको वीडियो में आगे बताता रहूंगा। तो जल्दी से दोनों स्मार्टफोन के बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। तब तक आप अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोज मैं रेगुलर आपके लिए यहाँ पर लाता रहता हूँ। दोनों स्मार्टफोन के बॉक्स ओपन करते ही ऊपर आपको एक एक मिनी बॉक्स नजर आएंगे। सबसे पहले iQOO से शुरुआत करते हैं तो इस बॉक्स के अंदर आपको IMEI stickers, quick start guide, user manual, एक वारंटी कार्ड दिया गया है। साथ में फोन को सेफ्टी देने के लिए फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का कवर मिलता है। इसके बाद आपको स्मार्टफोन नजर आएगा। इसे फिलहाल साइड रख के अंदर देखते हैं तो आपको यहाँ पर मिल जाता है एक यूएसबी केबल और ये टाइप सी यूएसबी केबल है। लेंथ और क्वालिटी काफी अच्छी लग रही है। अंदर सिम इजेक्टर पिन और दूसरी ओर यहाँ पर आपको खोल के दिखाते हैं तो देखिए यहाँ पर चार्जर के लिए स्पेस दिया गया है, लेकिन चार्जर आपको इसके अंदर नहीं मिलता है। इसके बाद आते हैं poco M4 5G पर। यहाँ मिनी बॉक्स को जैसे ही आप ओपन करोगे तो इसके बैक साइड में सिम इजेक्टर पिन, अंदर quick start guide, user manual और फोन को सेफ्टी देने के लिए यहाँ भी आपको एक फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का कवर दिया गया है। इसके बाद स्मार्टफोन इसे निकाल के साइड रखते हैं। अंदर देखें तो आपको एक साढ़े बाईस वोल्ट का फास्ट चार्जर मिल जाता है। फोन तो 18 वोल्ट तक ही सपोर्ट करता है, लेकिन फिर भी आपको दिया तो गया है यहाँ पर चार्जर और इसमें भी आपको टाइप सी यूएसबी केबल ही मिल जाती है। और ये रहे दोनों स्मार्टफोन जिनका फ्रंट लुक कुछ ऐसा आपको नजर आएगा। दोनों पर आपको ड्रॉप नॉच डिस्प्ले मिलती है, स्क्रैच गार्ड भी पहले से लगा हुआ है। इन हैंड फील दोनों स्मार्टफोन हाथ में आपको काफी कंफर्टेबल फील होंगे। स्लिम लग रहा है यहाँ पर iQOO, जबकि पोको थोड़ा सा मोटा लग रहा है। इसके अलावा दोनों के साइज को भी देखें तो बिल्कुल एक जैसा साइज है दोनों स्मार्टफोन का। और ये है दोनों स्मार्टफोन के बैक पैनल। दोनों पर आपको प्लास्टिक बॉडी मिलती है, लेकिन डिफरेंट बैक पैनल। iQOO में आपको बिल्कुल फ्लैट बैक पैनल और पोको में आपको थोड़ा सा कर्वी बैक पैनल दिया गया है। दोनों स्मार्टफोन के कैमरा सेटअप पे नजर डालें तो दो दो कैमरा के साथ आते हैं दोनों स्मार्टफोन, जहां आपको मेन कैमरा जो है वो मिलता है 50 मेगापिक्सल का और 2 मेगापिक्सल का micro sensor camera with LED flash light दिया गया है। यहां पोको की ब्रांडिंग कैमरा सेटअप के आसपास ही मिलती है, जबकि iQOO में नीचे की साइड दी गई है। दोनों स्मार्टफोन को ऑलरेडी बूट करके रखा हुआ है और दोनों की ब्राइटनेस को भी 100% कर दिया है। तो करीब से आपको दोनों की डिस्प्ले को दिखाएं तो काफी ब्राइट और कलरफुल डिस्प्ले आपको दोनों स्मार्टफोन में मिल जाती है। 550 निट्स की ब्राइटनेस मिलती है आपको iQOO Z6 Lite में और Poco M4 5G में आपको मिलती है 600 निट्स की ब्राइटनेस। आउटडोर भी अगर आप यूज करते हो दोनों स्मार्टफोन का तो इजीली यूज कर पाओगे। यहाँ पर स्क्रॉल अप करते ही सारे के सारे एप्लीकेशन आपको नजर आएंगे। दोनों स्मार्टफोन में आपको प्री इंस्टॉल ऐप भी मिल जाती है, हालांकि अनवांटेड ऐप को फोन से रिमूव आप कर सकते हैं। इसके अलावा टच दोनों का काफी स्मूथ और फास्ट मिल जाता है। 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको मिलता है iQOO Z6 Lite 5G में और Poco M4 5G में आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। स्क्रीन प्रोटेक्शन के लिए आपको iQOO Z6 में मिलता है पांडा ग्लास का प्रोटेक्शन और Poco M4 में मिलता है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन। बात करें दोनों स्मार्टफोन के डिस्प्ले साइज की तो 6.58 इंच की full HD plus IPS LCD मिलती है आपको दोनों स्मार्टफोन में, जिसका aspect ratio twenty to nine, screen resolution ten eighty into two thousand four hundred eight pixel और ten eighty into two thousand four hundred pixel और पिक्सल डेंसिटी 401 PPI और 400 PPI की। और दोनों स्मार्टफोन के जो एज और बेजल्स हैं, कॉर्नर और ऊपर से थिक, लेकिन नीचे चिन थोड़ी सी ज्यादा आपको मिलती है दोनों स्मार्टफोन में। 164 मिलीमीटर की हाइट आपको मिलती है iQOO में और पोको में मिलती है 163.9 मिलीमीटर की हाइट। थिकनेस 8.2 mm की iQOO में और 8.9 mm की पोको में। वेट में भी थोड़ा सा अंतर है, 194 ग्राम का है iQOO और पोको है 200 ग्राम का। दोनों स्मार्टफोन के अंदर 5000 mAh की बैटरी लगी है और दोनों ही स्मार्टफोन स्प्लैश प्रूफ है, हल्का फुल्का पानी मोबाइल का कुछ नहीं बिगाड़ने वाला। चलिए दोस्तों आप सेटिंग पे नजर डालते हैं। iQOO से शुरुआत करते हैं। इसकी सेटिंग को जैसे आप ओपन करोगे तो जैसे आपने वीवो का इंटरफेस देखा होगा वही इंटरफेस आपको यहाँ पर भी देखने को मिलता है, जहां पर आपको सबसे नीचे अबाउट फोन सेक्शन दिया गया है। फनटच ओएस भी इसमें भी आपको मिलता है, क्योंकि ये वीवो का ही सब ब्रांड है, तो फनटच ओएस 12 आपको इसमें दिया गया है। 2.0 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर और चिपसेट आपको इसमें 4 जेन 1 का मिलता है, जो कि एक लेटेस्ट चिपसेट है। 5G में गेमिंग के लिए काफी अच्छा चिपसेट आपको इसमें दिया गया है। Four GB RAM plus one GB virtual RAM आपको मिलती है। एंड्रॉइड वर्जन 12 दिया गया है। सिक्सटी फोर जीबी का storage, expandable memory one terabyte तक बढ़ा सकते हैं। स्टोरेज टाइप यूएफएस 2.2 का मिलता है, सिक्स एनएम का फैब्रिकेशन। और अब हम नजर डालेंगे Poco M4 5G की सेटिंग पर। इसकी सेटिंग को जैसे ही आप ओपन करोगे तो आपको अंदर जो इंटरफेस है वो रेडमी मोबाइल के जैसा ही नजर आएगा, क्योंकि ये रेडमी का सब ब्रांड है। MIUI version 13.0.2 यहाँ पर दिया गया है। इसके अलावा एंड्रॉइड वर्जन 12 आपको इसमें भी मिल जाता है। ऑल स्पेसिफिकेशन को ओपन करें, four GB RAM plus one GB virtual RAM यहाँ पर भी दी गई है। टू पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर और चिपसेट आपको इसमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 700 का मिलता है, जो कि इससे पीछे हो जाता है चिपसेट के मामले में iQOO से। तो फ्रेंड्स इसमें आपको सेवन एन एम का फैब्रिकेशन मिलता है, सिक्सटी फोर जीबी का इंटरनल स्टोरेज, पैंतालीस जीबी या फोन में अवेलेबल है यूज के लिए। एक्सपेंडेबल मेमोरी आप यहाँ पर पाँच सौ बारह जीबी तक बढ़ा सकते हैं और स्टोरेज टाइप यूएफएस 2.2 का आपको यहाँ भी मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन के कैमरा क्लैरिटी भी आपको काफी अच्छी मिल जाती है। कलर्स का थोड़ा सा डिफरेंट आपको नजर आएगा, थोड़ी सी ब्राइटनेस ज्यादा मिलती है आपको iQOO में। जूमिंग देखते हैं तो यहाँ पर iQOO से आप कर सकते हैं पूरा आठ गुना जूम, ये एट एक्स जूम क्वालिटी है इसकी, और हम कर सकते हैं पोको M4 5G से पूरा दस गुना जूम, तो ये इसकी टेन एक्स जूम क्वालिटी है। तो जूमिंग पावर आपको ज़्यादा पोको में मिल जाती है। फ्रंट सेल्फी कैमरा दोनों में आपको एट मेगापिक्सल के मिलते हैं और ये रहे दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट सेल्फी कैमरा, काफ़ी कमाल के हैं। यहाँ पर मुझे iQOO का ज़्यादा बेटर लग रहा है। अगर आपको कलरफुल कैमरा पसंद आता है तो iQOO का कैमरा आपको बहुत पसंद आएगा। टू एक्स तक का जूम सपोर्ट भी मिल जाता है। ये देखिए यहाँ पर टू एक्स तक जूम कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा और पोको में आपको जूम सपोर्ट नहीं मिलता। तो फ्रेंड्स ये थे iQOO और पोको की ओर से आने वाले दो बेहतरीन स्मार्टफोन। दोनों ही स्मार्टफोन अपनी विशेष खूबियों के साथ आते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पर iQOO ने एक कंजूसी कर दी चार्जर ना देके। चार्जर आपको अलग से खरीदना पड़ेगा। अठारह वोल्ट का चार्जर सपोर्ट करता है ये स्मार्टफोन, जो कि आपको अगर ओरिजिनल चार्जर लेना चाहो तो आठ नौ सौ रुपये का मिलेगा आपको, और इसकी प्राइस फिर तो आपको काफ़ी ऊपर पड़ जाएगा ये स्मार्टफोन। दोस्तों अगर ये बारह हज़ार रुपये के अंदर आपको सेल के अंदर मिल जाता है तो मैं कहूँगा ये बहुत ही बढ़िया स्मार्टफोन है आपके लिए, अगर गेमिंग के लिए आप परचेज करना चाहते हो एक बेहतरीन स्मार्टफोन। इसके अलावा आपको पोको एम फोर काफ़ी बढ़िया रेट में मिल जाता है सेल के अंदर। ये ग्यारह हज़ार रुपये से कम कीमत में भी मिल जाता है दोस्तों। अगर आपको सेल में दिखे सस्ता तो आप परचेज कर लीजिए। बाकी दोस्तों आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे आपको मोबाइल परचेज करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।